नावी कंपन हुआ था इसके बाद मैं सिर्फ रेखाएं उबरें इसके बाद मैं देवमों दवारा उनीत अभिशेक हुआ सुदा अदिशेक का कारिकरम कई वार ऐसे संपन हुआ है तो ऐसे अदिशाच्चेत्र में आप सभी आए हैं और जो भी टीवी में देख रहे हैं वो लोग भी यहाँ अदिशाच्चेत्र को अपने आप में समाहित कर रहे हैं मैं आरिका सस्ति हुशन माता जी के संघस्ट डीरी से अनुरूद करता हूँ कि यहाँ पर माता जी से एक प्रिश्ण मुझे माता जी से अनुरूद करते हैं माताजी से अनुरूत करते हैं कि पंच कल्यानक के विषय में जो पात रादी वनेंगे उसकी विषय में थोड़ा सा आप प्रकाश डालने के किर्पा करें बोले चावी सों बगवानी की चलिए सबी लोग हाद चोलने बोले भूगर विसे प्रक्टी स्रिमोनी सुप्रतनाथ बगवानी की अभी आपकी आवाज नहीं आई ठंड तो लग रही है मैं मान रही हूँ कि थोड़ी बहुत हलकी फुल की ठंड तो लग रही होगी लेकिन अंदर से आत्मा में बहुत गर्मी है गर्मी है की नहीं है न बोले भूगर विसे प्रक्टी स्रिमोनी सुप्रतनाथ बगवानी की जितने लोग टीवी में देख रहे हैं वो भी जोड़दार जैकारा लगाएं आपका पूरा घर गुंजाएमान हो जाना चाहिए बोले जिन्तमणी श्री पारशनाथ भगवानी की वे ऐसे बैठे की जहान बन गए वे ऐसे उठे की आस्मान बन गए हम उनके बीच में रहकर इंसान ना बन पाए वो हमारे बीच रहकर भगवान बन गए वो हमारे बीच रहकर भगवान बन गए वले विश्वन्दी स्री महावीर भगवान की जिन्वानी माता की परमपूझ आजा गुर्देव स्री सन्मती सागरजी महराज की परमपूझ आजा गुर्देव स्री ज्याम सागरजी महराज की होने वाले पंच कल्यानक प्रतिष् की है भाइया जी का है प्रस्ण है कि पंच कल्यानक के इंद्रों के विशय में कुछ बताईए कि इंद्र पद एक बहुत बड़ा पद है कि स्वर्ग में इंद्र होते हैं भवराले चाली सा बिंतर देवान होंति बत्ती सा कप्पा मर चव्वी सा चंदो सूरो नरो तिरियों द्रव संग्डय में आचारे नैमी चन स्वामी जी ने जब मंगला चरण किया और मंगला चरण के बाद उसकी ठीका हुई उस ठीका में जो श्लोक आया जो गाधा आई वो ये है और बड़ा आनन्द आया है क्योंकि जब मंगला चरण में कहा जीव मजीवम दबबम जिनवर वसहन होन जैन निद्धि ठम देविंद विंद बंदम इस लाइन के लिए ये गाथा लिखी गई की देविंद gimbal वंदम यानि जो देव अंद्रों के द्वारा बंदित हैं वंसाद सब्वधा सिरसा नहें को सिर्षोकाकर नमश्कार करता हूं थो देविंद विंदे वंदम कितने द्वेंद्र हैं कितने इंद्र हैं तो कहां सो इंद्र हैं कौन- Prevention से हैं तो फिर बताया कि वेंतरों के 32, 40, 24, सूर्य, चंद्रमा, नरों में चक्रवर्ती और तरेंचों में शीर इतने इंद्र होते हैं भवन आलय 40, भवन वाशियों के 40, वेंतरों के 32, वेंतरों के 32, वेंतरों की चर्चा करते हु और वेंतर, उनके भी 32, वेंतर, वेंतर देवान होना 30, कपपा मर 24, आप जु कल्पवासी देव हैं ऊपर के, स्वर्ग वाले, उनके 24 इंद्र हैं और चंदो यानी चंदरमा, सूरो यानी सूरे, नरो यानी नरो में चक्रवर्ती और तिरियो तिरियो यानी शीर, तिरियंचों में शीर, ऐसे सो इंद्र होती हैं अब यहाँ पर जब भगवान का समोशनल लगता है तो सारे इंद्र जाकर भगवान के चर्णों में सिर जुकाते हैं अब जिनके चर्णों में भगवान कितने महान होंगे जिनके चर्णों में सो इंद्र सिर जुकाते हैं शेर भी जाता है चक्रवर्ती भी जाता है यहां तो प्रधान मंत्री चला जाए और जाके पूजा करके आ जाए वो मंदिर महान हो जाता है वही क्यों प्रधान मंत्री आया था कि यहां तो प्रधान मंत्री आता है ऐसा होता की नहीं होता है जहां पर बड़े लोक जाते हैं महांजना गता सो पंथा जहां पर महाजन लोग जाते हैं, बड़े लोग जाते हैं, वो लोगों को लगता की वास्ताव में है, तो जहां पर सो इंद्र जुकाते हैं शिर अपना, वो भगवान कितने महानों के हैं, अब यहां पर पंचम काल में इंद्रों के विमान नहीं आते हैं, इंद्र नहीं आत जब शाक्षात तरधंकर होते हैं जब साक्षात इंद्र आते हैं अभी यहाँ शेर आ जाए बताओ क्या होगा है इंद्र है आने दो इसको लेकिन नहीं भगवान के समोशंब समय में जाने का प्रभाव कुछ और होता है और अभी वर्तमान की परिस्तितिया, कुछ और हैं। लेकिन ऐसे नहीं है, अभी भी कभी, कभी, देखने को मिल जाता है, कि जंगल में जो मंदिर आड़ी होते हैं, वहां शेर आड़ी कई बार आते हैं, अभी यहाँ पर एक कुता रहता है, जब भी बाहर निकलो बन्यामी जरूर करता है, जरूर नहीं नहीं होती है लेकिन जब भगवान के समूशरण यह इंडर जाते हैं तो हो जाने के बाद भगवान का आभामंडल काम करता थे होँआ टोशेर और काय के एक घाट पर पानी दीते हैं वहाँ गाय गाय है लेकिन शेर भी गाय है सुभाव से रूळता खतम हो जाती है तो पंचम काल में ना तो शेरा सकता है ना चक्रवर्ती पैदा हो रहे हैं ना यहां पर स्वर्गों के देवा सकते हैं तो अब हम क्या करें भगवान के पंच कल्याना की पूजा कैसे करें तो फिर भगवान की पंच कल्याना की पूजा में आप मनुश्यों के बीच में से कुछ मनुष्यों को निकाला भाता है योग्गता के आधार पर और उसके बाद आपके अंदर इंड्रों की स्थापना की जाती हैं और इस्थापना करने के बाद फिर आप से वह काम कराई जाते हैं जो कम स्वर्ग का इंड्र क्लता है कम सकम आप जब इंद्र बनेंगे बनेंगे लेकिन उसकी अनुभूती अभी लेलो आप यदि अनुभूती अभी आएगी कि जो अभी मुझे इतना अच्छा लग रहा है भगवान के पंच कल्यानक करने में तो जब साक्षा तिर्थंकर होते होंगे तब क्या होता हो देखो हो आ गया के जिसकी मेना चर्चा की थी वह अके बैठ वी गया कि अभू प्रबचन सुनेगा यहां बैठ करके अभी वील्लकुल द्वार पर बैठा नहीं कभी मंदिर के अंदर नहीं आतर इतना समजदार रिस्ज़ों के अंदर नहीं आता हमेशा बाहर बैठा रहता है सब लोग देख लेंगे कौन सा वो भक्त यहां रहते तो बहुत सारे कुत्ते हैं लेकिन भक्त कुत्ता एक ही है तो इस तरह से जो स्वर्गों के देव हैं वो नहीं आ रहे इस समय आपको अनुभव दिलायज आ रहा है कि स्वर्गों के जो देव होते हैं जो भगवान की भक्ति करते होंगे तो उन्हें कैसा लगता होगा उसकी अनुभूती थोड़ा सा अंश आपको यहां पंच कल्यानक में देखने को मिल जाएगा और जो यहां इंदर बने आपके शेहर में पंच कल्यानक होता है तो आपके शेहर के लोग इंदर बनते हैं आपके गाओं के लोग इंद्र बनते हैं लेकिन यहां पर उडिशा का सौधर मिंद्र कौन उडिशा का सौधर मिंद्र राजिस्थान का कुवेर उत्तर प्रदेश के महायक गनायक और माता पिता महराष्ट के बासमझ में आई की नहीं आई शहर के नाम भी बताऊंगे और माता पिता महराष्ट के यानि यहां पूरा भारत इखटा हो रहा है अकेले एक जगह के इंद्र तो यहां पर जो है एक गाओं का पंच कल्यानक नहीं है एक शहर का पंच कल्यानक नहीं है जो मंदिर बना है वो एक शहर वालों ने नहीं बनाया है यहां पूरे विश्व ने मिलके मंदिर बनाया है पूरे समस्त भक्तों ने मिलके मंदिर बनाया है तो इसका जो पंच कल् सबस्क्राइब जो भाकते हैं जिनो ने 24 सी विराजमान करी है वह न दुट रिंदरानी बने चुन्ने रिंदर्णी स्थापित हैं वह भी इंद्रिंद्रानी पूरे भारत का मिलके काम हो रहा है तो ऐसा चेत्र बड़ी मुश्किल से देखने मिलके अरे बोलिये न हैं ऐसा चेत्र बड़ी मुश्किल से मिलता यानि घर में चार जने हैं तो चार जनों को एक करना बड़ा मुश्किल होता है बोलिया होता की नहीं होता है घर में केवल चार मैं छेकी भी बात नहीं कर रही हूं केवल चार भी होना तो चारों को एक करना बड़ बारत को एक कर दिया इन्होंने सारी दुनिया को एक कर दिया सारी दुनिया को अकेले भारत को नहीं क्योंकि यहां आफरीका वाले जर्मनी वाले और हैं है है अमेरिका वाले लंदन वाले और मैं सिंगापुर वाले चीन वाले जापान वाले वी बीच में जब शन्यम आवास आई थी उसने में ज़े शांति धारा करी थी और प्रथम बोली भी उन्होंने ली थी वह जापान वाले थे जाज जी जैपूर के हैं जापान में रहते हैं उन्होंने करी थी हैं दुबाई वाले तो इस तरह से पूरा विदेश भी चुड़ा हुआ है मैं यह नहीं कह सकती कि कहीं के भी छूटे हैं कोई भी विदेश से यहां आता है राजिस्थान में और भारत आने का प्रोग्राम भी बने तो यह सोचता है कि यदि जा रहा हूं तो जहाजपूर जरूर जो होगा अब आसाम गुहाटी आसाम गुहाटी भले विदेश नहीं है अगर दूर है थोड़ा सा दूर है लेकिन वो भी यह सोचते हैं राजिस्थान यदि किसी की शादी में आना कई बार तुम मह ही अचिलाएं बताती है बले शादी में धर आकेले आ रहे थे मैंने जहाजपूर ले चलो तो मैं भी चल रहीं ह। कहां आईए शादी में निमित्य क्या बनाया है जहाजपूर का तो ऐसे अतिशयकारी भगवान का पंच कल्यानक होने जा रहा है और उस पंच कल्यानक में आप भाग ना ले पाओ यह तो मामला कुछ गड़बर लगता है हैं आप इंदरिंदरानी ना बन पाओ जिन भगवान पूरे विश्व को एक कर दिया है उनके पंच कल्यानक में तो कमस्कम इंदरिंदरानी बनकर आपको बैठना ही है और इस तरह से भगवान ने तो रंग परिवर्तन किये मंगर सारी दुनिया का रंग बदल दिया सारी दुनिया पर चड़ा दिया अपना रंग उतारते रहे और दुनिया पर चड़ाते रहे ऐसे रंग परिवर्तन वाले भगवान ऐसे आख से रोशनी निकलने वाले भगवान नाभी इस्पंधन वाले भगवान अपने आप अविशेक होने वाले भगवान देवों के द्वारा और भक्तों पर अतिशे बरशाने वाले भगवान य पहली बार हो रहे हैं और उसमें आप सबको बैठना जरूर है मे Morgan ऑनो मेरे निमन्न तरण भी मालो ना क्या कि आपको कहीं देता मना करते होते हो यह हैं यहां पर मालमोद चमलेशवर में विधान हो रहा सीका तो कई वार वो लोटकर यहां हो करके आगे जाते हैं कोई भी अधी चवलेश्वर जाता तो यहां हो कि जाता है तो मैंने पूछा हूँ बोले आज चवलेश्वर में खाना था इसे खाना देने की इंसान अपने घर में खिला देना विचारा कोटा वाला चवलेश्वर म तो कोई बात नहीं जमती है। तो फिर मैंने उसे और पूछाया एो मैंने कुछ और थिए भावलू अनगतर है। ह्या बीदान वन्याल वाद में था। कि विदान भाद में था काना पेले था। हैं तो मैंने उसे का खाना था या विधान था। बोले नहीं था तो खाने वो तो विधान की वजा से रखा हुआ था ते इसका मतलब आपको खाने का निमंत्रन दे तो आप पहुच जाओगे की नहीं अरे बोलिये ना तो अच्छा चलो मैं आपको एक आइडिया देते हूँ आपका यहां पर पंच कल्यानक में शुद्ध भोजन का निमंत्रन है बोलो कैसा लगा शुद्ध भोजन का निमंत्रन का मतलब समझे इंद नराणी बनना तो अपने शुद्ध भोजन कराया जाएगा यहां पर बाकी ओने कराया जाएगा तो शुद्ध भोजन का निमंत्रन का मतलब अरे बोलिये ना इंद नराणी बनना तो आपने स्विकार किया निए खाने का निमंत्रन अब यह मामला था थोड़ा सा ऐसा खाना अभी देखते हैं के ना सोचते हैं अभी है ना तो बंदू यहां के पंचकर न्यारक में आप लोग तन से मन से और धंसी क्योंकि दान हर जगह मन से नहीं दिया जाता है दस लोग आके बैठ दे बैस आपको एक लाक रुपे लिख हुआ है आपने मन से नहीं दिया है आपने तन से धन दिया है लेकिन जहाजपुर में एक एक रुपिया भी यहां लगा है तो वह मन का भी है तन का भी है और धन का भी है वह दिल का भी है और आत्मा का भी है एक भी रुपिया यहां बिना मन का नहीं लगा हुआ जब तक द लगी है दिल लगा है मेहनत लगी है अपना समर्पन लगाया है उस समर्पन से स्थीर्थ का यहां पर निर्माण किया गया है यहां मुझ देखकर पैसा नहीं दिया गया यहां पर भावों से दिया गया है कल एक भाई साव आए थे प्रदीप जी दिल्ली वाले तो बुले मात याजपूर में कोई प्रतीमा निकली चलो वहां भी दर्शन कराते हैं फिर मैंने यहां आके देखा अरे इतना बड़ा बन रहा है फिर मैं बोले मैं कभी बोली नहीं लेता हूं फिर मैंने यहां बोली ली 1,11,000 की बोली ली फिर उसके बाद मेरे मन में आया कि कुछ और करू लेकिन कोई कहदे तो करूं, क्या उनके मन में आया, कोई कहदे तो करूं, आप देखो विचार क्यासे टकराते हैं, मैं हर किसी से कभी नहीं कहते, मेरे मन में आया कि इनके नाम का जिनाला यहां बनना चाहिए, मेरे मन में ऐसे भाव आया, और मैंने उनसे का कि भाई सब आप को महेंदर इंद्र वनना है बुले माता जी मैं आस तक पंच कल्यानक में नहीं बैठा बादनों ने बताया कि मैं आस तक किसी पंच कल्यानक में नहीं बैठा लेकिन मैं यह सोचता था को यह थोड़ा सा प्रेस करें मुझे थोड़ा सा कहें मुझे कि मैं पंच कल्यानक में ब मिलने की जरूरत है तो ऐसा पंछ कल्यानक यहां होने जाता है और इस फंच कल्यानक में कोई चूक ना जाए कोई रहना जाए और यह ए बनी हों कि मुझे लगता है शायद को वाा मैंने नहीं कहा आपने कहा दिया कि मुझे दो क्वारा बना रहे है तो तैयारी करें डिजर्वेशन कराए अपने एरो प्लैन के टिकेट करवाए जहां से जैसे आना है पूरी तैयारी के साथ में आए भक्ति से आए श्रद्धा से आए कितने दिन के लिए लेकिन आने के पहले सूचना जरूर दे देना फिर आने के बाद ववस्था गड़वर्णा हो आपकी आ निधियों में मानवक का बिद्वानों में चानक का और होने वाले पंच कल्यानक का बुनाई में बुनने का चावल में चुनने का और आपके इंद्रेंद्रानी बनने का अनाज में दाने का इनाम में पाने का और धन रूपी दिल यहां लगाने का चलिए अगला प्राशन ह माता जी मेरे एक प्रश्ण है मेरे मन में बार बार आता है स्वर्ण सोभाग्यवती महलाओं का पंच कल जाड़ात में सबसे बड़ा क्या महत्व है आप बताएजी करपा करके महिलाओं का देखा बई तुमारा नाम आगया महिलाओं के अपने कान खड़े होगा है महिलाओं के हाँ हमारा नाम आगया थोड़ा सब्से जादा प्रस्टी के स्रजन में सबसे जादा योगदान महिलाओं का है और महिलाएं सवभाग वति भी कही जातीתחOT एक होता भाग यहाँ सो भाग हन्रेड भाग हंड्रेड लक इखटे होते हैं वहां एक सवभाग होता है तो सवभाग वति महिलाएं यहाँ पर पंच कल्यानक में अपना योगदान करेंगी और वो इंद्राणी है ना वो नहीं कर सकती है यह स्वभाग मतीव महिलाएं अलग से बनाई जाएंगा और इनका काम यहाँ पर बड़ा उत्क्रष्ट काम रहेगा यहाँ रहेगा शुद्धी का वेदी शुद्धी किस से करवाई जाएगी महिलाओं से चनन जो बनेगे उनकी शुद्धी किस से करवाई जाएगी महिलाओं से महिलाओं का वो शुभ हाथ हाथ तो सब महिलाओं के पास में हैं वगर शुभ हाथ कौन सा वो शुभ हाथ होगा जो यहां पर शुद्धी का काल्य करेगा, जिस पर भग्वान विराजमान होने, जिस भग्वान के दर्शन करने लाखों करोड़ों लोग दूर दूर से आएंगी, ऐसे भग्वान की व्यदी शुद्धी का स्वभाग महिलाउं को दिया जाता है, और महिलाएं तो महिलाएं है, घर को स्वर्ग भी बना देती है, सब तरह की महिलाएं होती है, ऐसे पांच उंगलियां बराबर नहीं है, ऐसे सब तरह की महिलाएं बराबर नहीं है, नाना कम्मा, नाना जीवा, नाना जीव है, नाना कर्म है, अनेक तरह की महिलाएं होती है, स पादमावती भी हुई है जिसने आग में खूत कर अपने प्रान दे दिये मंगर अपने को किसी और के सामने समर्पित नहीं किया पदमावती हुई है रानी जोधावाई हुई है राजस्थान में जिसने उन गर अकपर के यहां जाकर भी अपने पूरे धर्म का निर्वाह करके पती के मन को परिवर्थित कर दिया अनेक अनेक महिलाएं हैं, जो महिलाएं अपने जीवन को अच्छा बना करके सारे वातवरल को अच्छा बना देते दुनिया के सबसे वड़े दो युद्ध हैं फैमस बोलिये कौन कौन से हाँ बोलिये आगे बोलिये रामायान और महाभारत वो दौनों युद्ध जो हैं वो दौनों जो युद्ध हैं वो किसके कारण हुए अरे बोलिये ना इसमें डरने की क्या बात है अब हुए है तो हुए है दोनों युद्ध किसके कारण हुए हैं महिलाओं के कारण तो नारी को कम मत समझ ना आँ बहुत चोटा समझते हो नारी परियाए 84 लाख योनियों में सेकेंड लास्ट है उत्तम तो है पुरुष परिया है उत्तम कौन सी है पुरुष परियाए उससे जो पहले वाली है वो नारी परियाए जैसे गारी के दो चक्के होते है रथ चलता है ना गारी चलती है ना स security चलती है ऐसे हैं संसार 2 के बिना चलने वाला नही थे तो नारी इस्थान प्रमः भूमिका नाप और पंच कल्यानक में अलग से जैसे की मुख वेदि की जो शुद्धी होगी उसके लिए जो बाजुवाली वेदी होगी उसके लिए जो 24 चरह होंगे उसके लिए जो नीचे सहस्रकुड जिनाले बने हैं उसके लिए बिल्कुल सबकी अलग-अलग शुद्धी के लिए अलग-अलग महान नारियों का चुनाओं किया जाएगा उसमें यदि उनके पती आजाते हैं तूतकरस्ट है साथ में वह भी विधान में बैठें वह भी पूजा में बैठे और यदि नहीं भी आते हैं तो नारी का यहां पर एक इस्थान दिया जाएगा अलग से और उनको बिधान की पूजन की बवस्था भी अलग से करी जाएगी और समय समय पर शुद्धियादी का कारिकरम उनके हाथों से करवाया जाएगा तो जो नारी यह चाहती है कि मैं इ इछे मत रहना कई बार होता है पति देप बहुत बिजी रहते हैं नहीं आपाते हैं और उनके मन में रहता है कि देखो में इनके कारण से भगवान की पूजा भगवान की भक्ति नहीं कर पा रही हो तो बिलकुल मन में मलाल ना रखें बिलकुल मन को खराब ना करें आप यहा से नहीं करवाया जाएगा पुरुषप ने आपको बड़ा बताते हैं मैं भी ऐसा नहीं कहती है मैं मान रही कि बड़े लेकिन ऐसा नहीं है कि कहीं कहीं नारी को आगे किया जाता है नारी की भूम का होती है जहां पर उन सवभागवती नारी को आगे किया जाता है अब परका यह लड़की यह कोई दिक्कत नहीं स्वभागवती नारी बच्चे हैं संतान है घर में यहां माता-पिता है और यहां साससुर है यानि भरा पुदा परिवार है आज कर नारी कहती अरे उस लड़की की साससुर है मैं इतनी सेवा नहीं कर सकती मुझे तो ऐसा लड़का चाहिकर कोई ना हो लेकिन धरम तो कहता है एँदि तुमारे माता-पिता नहीं तुमारे साथ ससुर नहीं है तो तुम सासवाह मती कैसे बन सकती यानु माता-पिता तब घर में पूरी खुश्य आएगी और जम और पूरी खुश्यों ओगी मन प्रसंग रहेगा और जमन observe तभी तो स्वभाग जागरत होगा तो स्वभाग्वती महिलाएं भी अपने भावों को बनाएं और आने का मन बनाएं चलिए अगला प्रश्न अब गुंजदीदी से निविदन करते हैं को यहां अपर एक पृष्न कुशे हाँ चलिए आप माताजी मैं मैरा एक परशन है बहुत बगीद बभुस Congo प्रतिकरमण प्त्याख्यान प्रति अए आत्या होगा अधि बॉली न प्रतिकरमण प्रत्याख्यान कि में आ है डियरा है भ्रत छी लिये हैं उनमें जो दोश लग जाते हैं उनके लिए किया जाता है प्रतिक्रमा उनके लिए किया जाता है प्रतिक्रमा और जो आगे ना हो उसका किया जाता है प्रत्याख्यान कि भगवान ये दोश आगे ना हो मैं इसका प्रत्याख्यान करता हूं इसका त्याग करता हूँ जैसे अवाहर के बाद आते हैं तो प्रत्याख्यान करते हैं जैसे आपने भोजन किया भोजन के बाद मैं आपको अब 6 घंटे तक भोजन नहीं करना है तो आप अपना प्रत्याख्यान करतो यानि त्याग करतो क्या त्याग करतो अब मैं 6 घंटे तक भोजन नहीं करूंगा यह प्रत्याख्यान हो गया कि तो पूर्व की गलतियों का प्रतिक्रमाध और भाविशे की गलतियों का प्रत्याख्यान म Youtube अगला अप्रशивать कैला का हुँ बंदेज ए ए ड्मा रवान संक Ü tutor अगल क किसी ब्यक्तिका अ मंधेतिका अधिन समय में अकाल मरान हो जाए तो उसके अंत समय में जिए उसके परिणाम अच्छे हो तो उसका जो जीवन भर किया उसने धर्म किया है अंत उसके क्या हो बेकार जाता है प्रस्न है प्रणाम अच्छे हो तो क्या हो और बुरे हो तो क्या तो नहीं चर्चा कर लेते हैं च अंतिसमयन, मामला वड़ा टपड़ है, अंतिसमयन, किसको पता है, किसी को आपना अंतिसमय एक किसी को पता है, पता नहीं होना अच्छी बात है कि बुरी बात, आपकी दरश्टी में, चली पहले आपसे पूछ लूँ है कि हमें अपना अंतिसमें बता नहीं है तो आपको पता है कि अच्छा है या बुरा है बोली अच्छी बात है या बुरी बात है अच्छी बात है पता होना पता नहीं होना बहुत बढ़िया जो भविश्य में क्या क्या छुपा हुआ है हमें नहीं पता है तभी हमारा कर्म हम भोग पाते हैं पहली बात यदि हमें पता हुजा तो कर्म कैसे भोगेंगे हम पहले से ववस्था कर लेंगे, ववस्था तो वैसे हम बहुत करते हैं, मालो किसी ना शादी की डेट निश्चित करी, और जून का महिना है, और जून में आधी तूफान तो आई जाते हैं, अब ववस्था तो बहुत करी, और भगवान से प्रार्थना भी करी, लेकिन आधी तूफा का पता नहीं होता आपके हाथ में नहीं है तो हमारे हाथ में हमारा भाविश्य नहीं है या तो कर्मों के हाथ में हैं किसके हाथ में हैं कर्मों के हाथ में और आपका पुर्शार्थ अधिक हो तो आपके हाथ में जब मंद कशाय चले जब कर्मों का उदय मंद हो तो आप पु मन्द उदय हो तो धरम करें और तीव्र उदय हो तो धहरी रखें यह दो चीजों के साथ जो जीता है वो जीत जाता है जो इन दो चीजों के साथ जीता है वो जीत जाता है और जीतना ही हमारे जीवन का लक्ष है तो म्रत्यू हमारे हाथ में नहीं ना हमारे हाथ में जनम है और ना हमारे हाथ में म्रत्यू का समय है म्रत्यू का इस्थान है हम जनम की तैयारी नहीं कर सकते हैं मगर मरन की तैयारी कर सकते कहां होगा यह हाथ में नहीं है मगर तयारी हमारी हाथ में है अब कुछ लोग कहते जब आएगा समय तब देखेंगे नई म्रत्यों की तयारी सारी जिन्दगी करनी पड़ती है जैसे की बच्चा है परिक्षा होती है चार दिन पांस दिन में सारे पेपर हो जाते हैं कितने दिन में चार पांस दिन में सारे पेपर हो जाते हैं तयारी कितने दिन करता है छे महिने आठ महिने दस महिने तक तयारी करता है तब कहीं जाके वो चार पांस पेपर की तयारी कर पाता है फिर तो यह अगले जलम की तयारी है, फिर तो यह मृत्यु की तयारी है, एक दो महीने में नहीं होगी, सारी जिंदगी लगानी पड़ती, बड़े सावधान रहना पड़ता है, अभी से पूरे प्रयास और पुरुशार्त जागरत करना पड़ता है, अब किसी का यदि अन्त समय उसने सारी जीवन धरम किया है और अंत समय उसका बिगड़ गया तो क्या होता प्रश्नी यह है कि अधि अंत समय बिगड़ गया तो क्या होता है तो अंत समय बिगड़ने का मतलब है कि वह क्रोध कर रहा है चिला रहा है मुही प्राणियों को याद कर रहा है दिन भर खाने खाने को मांग रहा है मुह में खाना है और चला गया मुह में खाना है और एक ग्रास हाथ में है एक ग्रास मुह में है और चला गया तो ऐसे में क्या होता है तो यदि कशाय मंद है, भाव धरम के नहीं है, माया कशाय का है, तो ऐसे समय में त्रियंच गती, आर्थ ध्यान से जा रहा है, तो त्रियंच गती में जाएगा, उसमें इस्ट वियोग, कोई चीज हमसे दूर चली गई, उसको याद करते करते गए, अनिष्ट संयोग, जिसक में गए और निदान बंद, ये बगवान अगले जनम में ऐसा हो, तो निश्चित ही इससे मरण बिगड़ जाता है, मैंने शास्त्र के अनुसार चारों ध्यान बता दिये, जो आर्थ ध्यान है, वो त्रियंच गती का कारण है, यदि इनके साथ में मरण होता है, तो त्रिय है, ना माया है, ना लूब, कम है, खतम तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन उनका मन दूदाय चल रहा, चांती से चला गया, ना भगवान को याद कर रहा था, ना जादा घरवालों के मुहमाया में पड़ा था, बस चांती से चला गया, मनुश्य गती, कौनसी गती, मनुश्य गत अधिक रोध करते हुए जा रहा है अधिक पाप करके गया है तो नरगती कौन्ची जती नरगती अब मरन हर कोई सुधारना चाहता है की नहीं बोलिए ना यदि मरन सुधर गया तो जनम सुधर गया क्या कहा मैंने मरन सुधर गया तो यहां का गणित लग है लोग जनम केती खुशी बनाते हैं और मरन का दुख बनाते हैं लेकिन जैन धरम कहता है कि जनम हमारे हाथ में नहीं है कि कहा होना है मरन हमारे हाथ में है कि कहा हो सकता है हमारा आगे का जनम तो जनम सुधर ने के लिए मरन सुधर ना है और यादि जीवन सुधर लिया तो मरन सुधर गया कि जीवन सुधर लिया तो मरन सुधर गया कई बार ऐसा होता है कि धरम करने के बाद भी मरन नहीं सुधर पाता उसका एक कारण तो है आयूबंद जैसे राजा श्रैनिक राजा श्रैनिक ने मुनिराज के गले में सर्प डाला था तो सर्प डालने के कारण से और उस समय उसके आत्म हत्या के भाव आये थे तो उस कारण से उसके सात्वे नरक्का बंद हो गया था लेकिन आप पुर्शार्थ की ताकत देखिए नरक्का बंद हो गया है साक्षात तिर्धंकर का सानिध मिला भगवान महावीर का सानिध मिला भगवान के चल्णों में गया इतने प्रणाम शांत हुए कि भगवान महावीर के समोश रण का मुख श्रोता बन गया क्या बन गया? मुख श्रोता यानि कोई प्रशने पूछे तो जवाब मिले या ना मिले ये कोई जरूरी नहीं है लेकिन ये राजा श्र्यानिक प्रशने पूछेगा तो जवाब जरूर मिलेगा दिविध हने जरूर खिलेगी तो इस तरह से मुख्ष रोता बन गया अपने पुरुशार्त से सोलाय कारण भावनाय भाई चाईक सम्यक दर्शन प्राप्त कर लिया सात्वे नरक का बंद करने के बाद भी चाईक सम्यक दर्शन प्राप्त कर लिया और सोलाय कारण भावनाय भाली तिर्थंकर प्रकृति का बंद कर लिया लेकिन जब अंत समय आया, बंद छूटता नहीं है, कम हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, मगर छूटता नहीं है सात्वे नरक का बंद किया था, लेकिन भगवान का साक्षात सानित और छाइक सम्मेक दर्शन की प्राप्ति तिर्थंकर प्रकरती के बंद के कारण से वो सात्वा नरक पहले नरक में आ गए पुर्शार्थ कितना पुर्शार्थ किया तो सातवे नरक को पहले नरक में ले आए लेकिन नरक को छोड़ा नहीं सकते हैं जैसे आपने किसी ट्रेयन का रिजर्वेशन करवाया, आप कैंसिल करा सकते हो, वहाँ पर इतनी छूट है, लेकिन नरक में यह दी रिजर्वेशन हो गया, तो आप डिब्बा आगे पीछे कर सकते हो, मंगर उस ट्रेयन को छोड़ नहीं सकते हो, स्वर्ग का बंद किया है, किसी ने सोलवे स्वर्ग का बंद कर लिया, और जादा पाप कर लिये, बंद होने के बाद में तो नीचे आ जाएगा, किसी ने दूसरे स्वर्ग का बंद किया और ज्यादा भक्ती कर लिए ज्यादा धरम कर लिया उपर पहुंच जाएगा लेकिन जाना तो स्वर्ग ही पड़ेगा जाना तो नरक ही पड़ेगा मालो त्रेंच गती का बंद हुआ त्रेंच गती में भी आप उसमें कौन सी परिया अदिए तो कुत्त भी कई तरह के होते हैं सबने रचाई के अंदर सोता है दिन भर मालकिन की गोदी में रहता है यह रोपलेंट में जब हो कहीं जाती है मालकिन तो लेके जाती गोधी में विठा अपने बच्चे को बिठाए ना बिठाए टाइम से भोजन मिलता है एक छी की भी अजाय तो दवाही दी जाती है एक कुत्ता वो भी है और एक कुत्ता वो भी है गली का जो जिसको खुजली से पूरे शरीर के बाल ज़र गए है खून निकल रहा है मगर उसे कोई रोटी देने वाला भी नहीं है तो धर्म का ये दो प्रभाव है यदि आपने पर्याए बांध ली है तो जाना तो आपको पड़ेगा लेकिन धर्म हमारी इतनी सहायता करेगा कि हमें वहाँ भी सुक से रखेगा धर्म हमारी इतनी सहायता करेगा कि साथवे नरक 33 सागर की आयू से निकाल करके मात्र यहाँ पर नरक में जो आयू है उसके अनुसार उसने जितनी बन क्योंकि एक आयू तो होती है लेकिन उसके साथ में उसकी उपर नीचे जैसे कि इस समय की आयू 120 वर्ष है मनुष्की आयू लेकिन कोई 40 में चला जाता है किसी की साथ होती है किसी की सतर होती है तो कम ज्यादा होती है वो भी हो सकती है तो इतनी कम आयू को प्राप्त करना 84,000 वर्ष रह गई केवल राजा श्रयानिक की आयू जो है 33 सागर से निकलके मात्र 84,000 वर्ष रह गई मात्र 84,000 वर्ष 21,000 पंचम काल के 21,000 6 काल के फिर 21,000 6 काल के 21,000 5 काल के ऐसे 84,000 वर्ष व्यतीत होंगे और जैसे ही चतुर्थ काल लगेगा वैसे ही वो तिर्थंकर बनके इस धरती पर जनम लेगे तो अपने भावों को विशुद्ध बनाए अपने भावों को अच्छा बनाए और अपने भावों पर धर्म का नियंत्रन रखें तो तो ये भाव नरक में भी हमारी सहायता कर देगा अपने भावों पर नियंत्रन नहीं रखा किवल क्रोध मान माया लोम में ही पड़े रहे तो ये हमारी धर्ती में भी सहायता नहीं करेगा तो मरण बिगड़ रहा है या सुधर रहा है ये हमारे हाथ में चलिए मैं तीन चीज़े बोलूँगी आपको कहना बड़ा ही महत्र है क्या बोलना है आपको चलने में पात का, मित्रों में साथ का, तिर्धंकरों में मुनी सुबरत नाथ का पंखा में जलने का, बच्चों में पलने का, भगवान के जमीन से निकलने का हिंदी में मात्रा का, स्कूल में छात्रा का, आज आपकी जहाजपुर की यात्रा का अनाज में दाने का, इनाम में पाने का और आपके मुस्कुराने का कमरे में कौने का, बीज में बौने का और आपके पंच कल्यानक में आने का कहा कहा से आए है पथरिया, राम की सिया का राम की सिया का, सावन में बिया का और आने वालों में पथरिया का शाहपूर गाने में सुरका नत्य में नुपूर का और आने वालों में शाहपूर का भीलवारा इंदोर अच्छा महिलाओं के हाथ में कडा का भोजन में बडा का और आने वालों में भीलवारा का नेता की दौर का जिले में महा पौर का और आने वालों में इंदौर का दमों है छोड़ने में मोह का वस्तुओं की टो का और आने वालों में दमों का महल का अच्छा गाड़ी में चक्का का गाड़ी में चक्का का घर में काका का और आने वालों में महल का का मचाने में तहलका का गौहाटी अच्छा राजिस्थान में दालवाटी का देव कितने खुश होगा दालवाटी के नाम से भोजन में राजिस्थान में दालवाटी का ट्रेन में टीटी का और आने वालों में गोहाटी का और सरवार यहीं वाला सरवार मुख में दाड का मुख में दाड का बाग में बाड का और आने वालों में सरवार का सागर पानी में गागर का ब्रक्षों में आकर का और आने वालों में सागर का मेड़ता सिटी ट्रेन में टिटी का घर में बेटी का और आने वालों में मेड़ता सिटी का सिल्चर अच्छा पशुओं में चर्का पशुओं में चर्का पक्षी में पर्का और आने वालों में सिल्चर का शिप्पुरी दीमापूर डिभरूगर ब्रक्षों में बढ़का की जड़का और आने वालों में डिबरू गड़का तरियंचों में बिल्ली का तरियंचों में बिल्ली का डंडा में गिल्ली का और आने वालों में दिल्ली का जालावार अच्छा चावल के माड का चावल के माड का और गुरुओं के भिहार का और आने वालों में जालावार क जरुआ खेड़ा जरुआ खेड़ा शब्द का अर्थ जानते हो नहीं मैं नहीं बता रही है आप मुझे बता देना भोजन में बड़ा का गर्मी में घड़ा का और आने वालों में जरुआ खेड़ा का स्वर्गे में परी का बैठने में दरी का और आने वालों में शिप्पूरी का आत्मा में एक का मनुष में नेक का करने में भगवान की अविशेक का बच्चों के लालना का जुलाने में पालना का और आने वालों में जालना का अभी गोर जामर स्वर्गे में अमर का पाठो में भक्तामर का और आने वालो में गोर जामर का गुना अनाज में चना का पेड में तना का और आने वालो में गुना का चलिए अगला प्रस्थन यहाँ पर पंच के लियानक फिर्दिश्टा महुसो में अभी मुख इंद्रों का बोली की द्वारा चेहन हो जुका है इसकी बार्द में अभी ब्रह्म ब्रह्म मुत्तर लांतो का उपेश्ट साता रहा है साता ऐसे बारह इंद्र जो हैं उनका पांच लाक इंक्याउन हजार रुपे में हम यहां पर उस इंद्र को बन सकते हैं बारह प्रतिंद्र हैं जो की दो लाक इंक्याउन हजार रुपया देख करके और यहां पर इंद्र बन सकते हैं और सामान जो इंद्र हैं वो एक सो आठ इंद्र आहेंगे उनको एक लाख आठ हजार रुपया दे करके और यहाँ पर इंद्र बन सकते हैं लोकांतिक देव जो कि भगवान के जब मुनिराज का बेराग गुत्पन होता है तब लोकांतिक देव उनकी बेराग के अनुमुद् देव बन सकते हैं और अन इंद्र पांसो एक हैं वो इंक्या उन हजार रुपय दे करके और इंद्र बन सकते हैं इस तरह से अभी माता जी ने जो बताये था कि बेदियों की शुद्धी जहां पर भगवान जिस बेदी पर बराजवान होते हैं उसकी भी प्रितिष्ठा होत है और उस प्रितिष्ठा में मुख जो रोल रहता है महिलाओं का रहता है सुद्धी महिलाओं का तो जो मुख बेदी की सुद्धी जो महिलाएं करेंगे उनका पांस लाख रुपया दे करके और उस मुख बेदी को सुद्ध कर सकते हैं चोविश बेदियों जो उपर बन र कर सकते हैं सहत कूट तीन जनाला हैं उनमें इनक्या उन हजार रुपया दे करके और उनकी सुद्धी में सहवागिता आप दे सकते हैं सिखर की सुद्धी भी होगी उसमें इनक्या उन हजार रुपय दे करके सिखर की सुद्धी में हम सहवागिता व्यक्त कर सकते हैं इसके ब कि द्वारा ही होती है, उसमें भी हम सुद्धी कर सकते हैं, यह से भी हो यहाँपर, हम किसी रूप में पंच कल्यानक भाग लेकर के, और हम अपने जीवन को सुभा मिठा वना सकते हैं, क्योंकि यह पंच कल्यानक, जो है माताजी ने बताया वो जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि यह विश्व इस्तर का पंच कल्यानक हो रहा है विश्व के हर कौने से यहाँ पर लोग आएगे भारत के हर कौने से यहाँ पर इंदन्दानी आदी बने हैं तो आप भी अपने जीवन में अपना सोभाग व्यक्त कर सकते हैं यहाँ पर यदि इंदन्दानी वनना है तो सामान इंदन्दानी आप वन सकते हैं 21,000 रुपया में और 21,000 रुपया के अलावा यहाँ पर 24 भगवान के 24 जो ब्रक्ष होते हैं केविली ब्रक्ष उनमें 24 चरण यहाँ पर ब्राजमान करें के जा रहे हैं उन चरणों की शुद्धी के लिए 21,000 मात्र 21,000 रुपया दे करके एक चरण की शुद्धी कर सकते हैं इस तरह से अपने जीवन को हम धन बना सकते हैं अब हम माता जी शे निवीदन करते हैं कि हमाता जी हमारे जीवन में सुख कैसे उत्पन्द हो इस विशाय पर आप ब्यक्तब रहने की किरपा करें कल रात मैं बाहर बैठी थी और सामने एक बक्सा रखा उसके उपर गद्दा रखा था उसके उपर कंबल रखा था एक छोटी सी बिल्ली आई और जाके कंबल के उपर सो गई है उससे में मुझे एक लाइन याद आई सुख चाहें दुखतें भाइबाइद संसार के सभी प्राणी सुख चाहते हैं और दुख से भाइबीत रहते हैं एक बिल्ली को भी पता है कि सोने का सुख कहां पर मिलेगा वो पूरे प्रांगन को छोड़ करके यहां आई उससे पता कि यहां कंबल रखा है इस पर सोने में मजा आता है एक बिल्ली को भी पता है बड़ा चिंतन चला इस बशेव पर बड़ा अच्छा भी लगा देख करके कि चाहिए चीटी हो, चाहिए मक्खी हो, चाहिए मक्छर, कोई हो, हर जीव सुख चाहता है, हर जीव, पेड की उना हो, पेड को भी सुख चाहिए, जब कोई लकड हारा, कुलहारी ले करके आता है काटने के लिए, तो वो भी डर जाता है, वो भी पुखान होता है, यानि कि स प्रवब नहीं है वह हम नहीं चाहते यांए दुख हमारा सुभाव बोले न लेकिन बनाकर रखा कि नहीं सारे दिन दुखी रहते रibliaid हुआ हुआ है